MOTIHARI में शराब माफियाओं पर कानून का बड़ा हथौड़ा चला है। आपको बता दें कि पूर्वी चंपारण बिहार का पहला ऐसा जिला बन गया है जहां शराबबंदी के आदेश के बाद साल 2021 में शराब माफियाओं के भूखंडों को अधिग्रहण कर उसे नीलामी की कार्रवाई की जा रही है। वहीं अब तक शराब मामले में 15 अभियुक्तों को सजा सुनाते हुए सलाखों के पीछे पहुंचाया गया है, जिससे शराब माफियाओं में हड़कंप मचा है।
दयाल अनुमंडल के पीजीआरओ कम पीठासीन पदाधिकारी द्वारा पकड़ीदयाल थाना कांड संख्या एक सौ अट्ठाईस बीस में अभियुक्त भरत कुमार एवं अन्य के जमीन अधिग्रहण के वादों की सुनवाई करते हुए उन्होंने खाता नंबर तीन सौ अट्ठाईस खसरा नंबर पैंतालीस सौ बयासी को, क्योंकि उस भाग को जिस भाग में शराब पकड़ा गया था।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अवधेश कुमार सिंह समेत कई नेताओं ने GAYA में आगलगी की घटना के शिकार पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। साथ ही पीड़ित परिवारों को पच्चीस हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की गई है। दरअसल होलिका दहन के दिन GAYA जिले के राहुल नगर गांव में होलिका जलाने गए तीन बच्चे आग की चपेट में आने से जलकर मर गए। घटना के बाद रविवार रात से ही पूरी पंचायत में सन्नाटा पसर गया है। तो वहीं कांग्रेस नेता अवधेश कुमार सिंह ने गांव की खस्ताहाल को देखते हुए नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोला और गांव के विकास में अनदेखी का आरोप लगाया।
तो राशन की क्या गवर्नमेंट हर मंथली नहीं देता है क्या? मंथली देता होगा ना, हर मंथली चावल वगैरह ये सब जितना, लेकिन यहाँ पे मेरे ख्याल से दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये तीन महीना ना देकर सिर्फ लास्ट मार्च में दिया गया। मैंने पूछा वहाँ पे कि राशन के बिल पे, ये तेल के बिल पे निकालना चाहिए तो राशन के बिल क्यों निकाला? तो उसका जो है कुछ लड़के था वो बोलता है बहुत बोल रहा। तो हम बोले बोल रही नहीं, बोल नहीं।
NALANDA जिले के रहुई इलाके में परंपरागत तरीके से रासलीला का आयोजन करवाया जा रहा है, जो कि पंद्रह दिनों तक चलने वाला है। इस बार वृंदावन से पूरी टीम को बुलाकर रासलीला का मंचन किया जा रहा है, जो कि माहौल को पूरी तरह भक्तिमय बना रहे हैं। और इस रस, रासलीला को देखने के लिए भारी संख्या में लोगों का हुजूम भी उमड़ रहा है। और बिहार समेत पूरे भारत में कोरोना का प्रकोप तेजी से बढ़ता जा रहा है, तो वहीं राजधानी PATNA में भी लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए बिहार सरकार और जिला प्रशासन काफी अलर्ट है और लोगों को जागरूक करने में भी लगी है। प्रशासन द्वारा लाउडस्पीकर लगाकर सड़कों पर लोगों से मास्क लगाने की अपील की जा रही है और मास्क नहीं लगाने पर पचास रुपए का चालान भी काटा जाएगा।